जहाँ उससे उम्मीद की जाती है कि वो बच्चा बात कर पाएगा, बट वहाँ तो वो बात नहीं कर पा रहा, बट जहाँ वो कंफर्टेबल है अपने माहौल में, दूसरी सिचुएशन में, वहाँ वो बात कर रहा है। दस साल या उससे ज़्यादा भी ये टिक जाता है फिर तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो उसके लिए फिर प्रोफेशनल हेल्प जो है वो ले लेनी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सिलेक्टिव म्यूटिज्म की। जैसा कि आप शब्द से ही समझ सकते हैं, सिलेक्टिव मतलब एक पर्टिकुलर सिचुएशन, म्यूटिज्म मतलब चुप लगा लेना। अब इसका मतलब क्या होता है? होता क्या है, अक्सर लगभग पॉइंट फाइव या वन परसेंट बच्चों में ये समस्या होती है कि वो घर पे तो बहुत बातें करते हैं, कहानियाँ सुनाते हैं, पोएम सुनाते हैं, बट जब वो स्कूल जाते हैं तो वो कंफर्टेबल नहीं होते बात करने में। टीचर जब उनको खड़ा करती है तो बिल्कुल चुप लगा लेते हैं, इवन अपने वो दोस्तों के साथ नहीं बात नहीं करते। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि बाकी बच्चे उनको बुली करते हैं या स्केप गोट बना लेते हैं, क्योंकि वो बात ही नहीं करते तो वो अलग से पड़ जाते हैं, फ्रेंड्स नहीं बना पाते, स्कूल जाने में वो मना करते हैं और वो शाई नेचर के होते हैं। और अदरवाइज़ जब वो घर में होते हैं तो उनका बिहेवियर जो है बिल्कुल ही डिफरेंट होता है। तो जैसे कई बार बोलते हैं ना कि डॉक्टर साहब आपके सामने तो बिल्कुल चुप है, घर में पता देखो आप जाके तो आपको पता लगेगा कि ये कितनी बातें करता है। तो अगर हम साइंटिफिक क्राइटेरिया की बात करें जो डी एस एम फाइव के हिसाब से सिलेक्टिव म्यूटिज्म है, तो मैं एक बुक अपने नोट्स की हेल्प लूँगा। उसमें है consistent failure to speak in a specific social situation in which there is an expectation to speak despite speaking in other situation. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जहाँ उससे उम्मीद की जाती है कि वो बच्चा बात कर पाएगा, बट वहाँ तो वो बात नहीं कर पा रहा, बट जहाँ वो कंफर्टेबल है अपने माहौल में, दूसरी सिचुएशन में, वहाँ वो बात कर रहा है। तो मतलब एक पर्टिकुलर जगह पे वो बात नहीं कर पा रहा, बट दूसरी जगह पे जो है बच्चा है वो बिल्कुल अच्छे से बात कर पा रहा है और अपनी बा, बात को रख पा रहा है कि मुझे सूसू आई है, मुझे पॉटी आई है, या पोएम सुनानी है, कोई भी बात करनी है तो अच्छे से कंफर्टेबली कम्युनिकेट कर लेता है। तो इसका मतलब उसको कोई लैंग्वेज की प्रॉब्लम नहीं है, उसको अपनी कोई बात समझाने की प्रॉब्लम नहीं है, बट अपनी घबराहट और बेचैनी की वजह से वो ऐसा नहीं कर पा रहा। नॉर्मली जो ये प्रॉब्लम है ना, ये नोटिस आती है लगभग चार पाँच साल की उम्र में जब बच्चा स्कूल जाना शुरू करता है, क्योंकि अगर प्ले वे में अगर किसी ने बात नहीं भी की तो बाकी पेरेंट्स इतना नहीं माइंड करते, बट क्लास में तो आपको कुछ काम लिखने भी हैं, कुछ समझने भी हैं, कुछ बोलने भी हैं, वर्बल भी हैं, तो वहाँ पे ये नोटिस होती है। तो अक्सर ये देखा गया है कि over a period of time धीरे धीरे जब बच्चा कंफर्टेबल होने लगता है और वो अपनी टीचर के साथ कंफर्टेबल हो जाता है, अपने फ्रेंड्स के साथ कंफर्टेबल हो जाता है, तो वो खुद से ही बात करने लगता है। और कई बार देखा भी होगा आप लोगों ने कि जब बच्चे को प्ले स्कूल में या फिर स्कूल में एडमिट कराते हैं तो उसके बाद बच्चा जो है वो ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, क्योंकि आसपास का एनवायरनमेंट काफ़ी स्टिमुलेटिंग होता है। अगले चार पाँच साल में ये अपने आप ठीक हो जाए तो तो ठीक है, अगर लगना दस साल या उससे ज़्यादा भी ये टिक जाता है फिर तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो उसके लिए फिर प्रोफेशनल हेल्प जो है वो ले लेनी चाहिए। और प्रोफेशनल हेल्प में जो है वो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी भी हो सकती है, including with parents of course, and उसमें मेडिसिन देने की ज़रूरत भी पड़ सकती है। मेडिसिन जो है वो एस एस आर आई के फॉर्म में होंगे। तो अगर मैं समराइज़ करूँ, सिलेक्टिव म्यूटिज्म का मतलब है एक सिचुएशन में बच्चा अच्छे से एक्सप्रेस कर पा रहा है, बात कर पा रहा है, उसको कोई लैंग्वेज की प्रॉब्लम नहीं है, ना कोई समझ की दिक्कत है, ना सुनाई की दिक्कत है। दूसरी सिचुएशन में जो है वो बात नहीं करता। अगर ऐसा एक महीने से ज़्यादा रहता है तो इसका मतलब ये परेशानी का विषय है, इसके लिए हमें प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।